एलो दोस्तो, मुझे उमीद है कि आप सभी अच्छी होंगे दोस्तो, आप सभी के लिए एक गुड नियूज है वो क्या है? आज से हम आपको वीकली एनलेसिस भी प्रोवाइड करेंगे ये आपको सेटरड़े ये संडे में, वीकेंड के टाइम पर मिले करेंगे जहां पर हम पूरे हफते का आपको मार्केट का मोमेंटम बताएंगे कि क्या पोसिबिल्टी हो सकती है किस तरीक से एक एनलेसिस देंगे कि अगर उपर गया तो कहां पर रेजिस्टेंस ने ज़रा रहा है कहां पर सपोर्ट ने ज़रा रहा है जैसे हम daily analysis करते हैं, ठीक वैसे ही आपको weekly analysis भी प्रोवाइड किया जाएगा तो यह पहली वीडियो है, तो मुझे अपना feedback जरूर दीजेगा कि आपको इससे कुछ benefit हुआ कि नहीं है, market के momentum को समझने में मदद मिले की नहीं, यह जरूर बताएगा, क्योंकि यह पहली वीडियो है, आपका feedback जानना जरूरी है अगर feedback positive आता है, तो हम इस series को continue रखेंगे daily analysis भी आपको हर रोज प्रोवाइड किया जाएगा, लेकिन अगर यह पसंद आता है तो हर weekend पे हम पूरे week का भी एक analysis आपको provide करा देगे चलो दोस्तों फिलाल आप यहाँ पे देखेंगे, one day का time frame यहाँ पे हमने select कर रखा है यहाँ पे हर एक जो भी हम time frame लेंगे, वो one day का time frame लेंगे अगर आप मेरी previous जो daily analysis देखते हो, वहाँ पे हम 15 minute का time frame लेते है तो यहाँ पे हम चीजों को देख रहे हैं, one day के time frame यहाँ कि हर एक candle जो आपको दिखाई दे रही है वो पूरे दिन के momentum को बता रही है, कि पूरे दिन market में किस तरीके से momentum किया है वो चीजे बता रही है तो चलो, यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे मैंने एक resistance zone बनाया हुआ है जो कि आप देखेंगे 39,500 पे है इसे बनाने का एक मकसद है, यहाँ पे आप देखेंगे, इन तीनो दिन, इन तीनो candle को देखो market ने इसका breakout देने के कोशिस की, लेकिन दे नहीं पाया और वहाँ से हमें गिरावट देखने को मिली है और फिर से market इसके नजदीक आया था बिल्कुल सेम इसी zone में तो नहीं है, लेकिन नजदीक आया था और वहाँ से भी आप आज देखेंगे, आज market में ये वाली आप candle देखेंगे आज भी हमें गिरावट देखने को मिली है यानि कि जो हमें आज स्पास जो important level नज़रा रहा है वो 39,500 का नज़रा रहा है अगर market ने इसका breakout दे दिया उसके बाद जो resistance रहेगा, आपको easily market 40,000 तक जाते हुए दिख सकता है अब जो ये 39,500 का जो level है इसने पहले भी एक important role play किया है अगर आप October में जाएंगे देखो, हम यहाँ पे दिन का नहीं देख रहे हैं पिछले दिन का नहीं देख रहे हैं, महीनों के में बात कर रहे हैं हम सीधे October पे चले गए October को भी ये level एक resistance के रूप में हमें दिखाई दिया था और market ने gap up open के साथ इसका breakout दिया था यानि कि मैंने आपको हमेशा समझाया है जितना भी important level होगा या तो अच्छे खासे volume या एक बड़ी candle के साथ market को उसका breakout देना पड़ेगा या तो वो gap up के साथ देगा या gap down के साथ देगा अगर breakdown दे रहा है तो gap down के साथ देगा breakout दे रहा है तो gap up के साथ देगा या फिर उसे breakout देने के लिए एक बड़ी candle अच्छे खासे volume के साथ बनानी पड़ेगी या फिर breakdown देने के लिए एक अच्छे खासी candle volume के साथ बनानी पड़ेगी यह चीज आप यहाँ पर समझगी तो यह level अक्टूबर में भी काफी important रहा जैसे ही हमारे किसी resistance zone का breakout मिलता है तो वो हमारे लिए edges support काम करने लगता है तो यहाँ पर आप देखेंगे लगभग 4 दिन तक market edges support काम करता रहा इस level पर फिर यहाँ से हमें एक positive momentum देखने को मिला यहाँ पर एक resistance ने जरा इसकी बाद में बात करेंगे जब आगे future में discuss करेंगे जब market इसका breakout देदेगा अगले weekend पर discussion करेंगे अगले weekend पर भी तब करेंगे जब आप इस analysis को पसंद करोंगे इसका feedback दोंगे क्योंकि जो हम daily analysis करते हैं उसका आपका एक positive feedback आ रहा है आपको उससे काफी कुछ सीखने को मिल रहा है इससे भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा market को किस तरीके से analyze करते हैं positional trading या swing trading किस तरीके से लेते हैं market के momentum को समझ के चलो फिलाल आप यहां पे देखो इस red वाली candle को देखो इसमें एक बड़ी तेज़ी के साथ एक बड़ा volume यहां पे आप देखेंगे एक बड़ी गिरावाट हमें दिखाई दी थी लेकिन support कहां लिया था इसी level पे 39,500 पे ही इसने support लिया इसी zone में और वहीं से momentum दिखाया और इस पूरे time पे भी market ने इसी zone पे support लिया हाला कि आपको नीचे यह आपको एक red candle दिखाई दे रही होगी इस दिन market ने इस level का breakdown जरूर दिया था लेकिन आप देखेंगे इसके नीचे अरले वाली जो lower shadow है इस पे आप देख सकते हैं कि यहां से buyers कितने तेजी के साथ हावी हुए क्योंकि यह भी एक important support level था क्योंकि पहले भी एक important resistance रहा है और जब भी किसी resistance zone का breakout होता है तो वो support zone में बदल जाता है तो यहां पर पाहर से से तेजी के साथ उपर लेगे हमें उससे मतलब नहीं है इसका हम बाद में discussion करेंगे हमें मतलब है 39,500 से जो कि हमें next वाले दिन एक क्या देखने को मिला next candle पे support और फिर से ये edge सपोर्ट काम करता रहा और दूसरी interesting चीज़ देखो जब इसका breakdown दे दिया market ने इस वाली candle पे देखो फिर से आपको एक gap down opening देखने को मिले है यहाँ पे इस वाली candle को आप देख सकते हैं फिर हमें गिरावट देखने को मिले है चलो उससे भी मतलब नहीं फिर यहाँ पे आजाओ फरवरी में आजाओ फिर से हमें इसी level पे एक resistance दिखाई दिया है और second time भी market इसी के आज पास आता हुआ दिखाई दिया है तो एक important resistance हमारा क्या रहने वाला है प्राइज एक्षन की मदद से भी support और resistance हम डिसकस करेंगी फिलाल मैं आपको 39,500 समझाना चाहता था उससे related जो भी मैंने discussion किया वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आया हुआ होगा एक point हम आगे बढ़ते हैं यहाँ पर फिर से आप देखेंगे one day का time frame हरे candle एक दिन को रिपरजेंट करें क्योंगे हम यहाँ पर weekly analysis करें मैंने आपको चार patterns बताय हुए है और मेरे ख्याल से यह चारो pattern आपके लिए फैवरेट बन चुके हुए मजा रहा होगा आपको इन चारो patterns को देखके यह चार pattern इतनी भार discuss कर देते हैं और आपको profit भी होते होंगे इन चारो patterns से तो हमारे यह चारो pattern यह वाले थे तो क्या हमें यहाँ पर कोई pattern नजरा रहा है यह वाला नहीं दिखाई दे रहा है दिखाई दे रहा है न, ऊपर एक resistance line जो कि resistance को बता रही है, नीचे एक support line जो कि support को बता रही है, और हमें एक range मिल रही है अब यहां से दो possibility होगी पहली possibility, या तो market आपको इसे extend करना है या तो market इसी range में चलता रहेगा और ये और narrow होता जाएगा ये तो है पहली possibility, अगर ये वाली भी situation आती है तो हमें पता है कि resistance कहाँ है और support कहाँ है क्योंकि साब साब दिखाई दे रहा है, क्योंकि हमने trend line ड्रो कर रखी है कभी से 15 minute पे मैं डूढने लग जाना, ये one day की time frame पे मैं फिर से repeat कर देता हूँ तो पहली possibility तो हमें ये पता लगी क्योंकि यहाँ पे एक candle जरूर ही नहीं है कि एक ही दिन में break out मिल जाए या एक ही दिन में break down मिल जाएगा क्योंकि momentum थोड़ा थोड़ा आता है और ये हमारी क्या help करते हैं हमारे profit को book करने में help करते हैं हमें entry लेने में help करते हैं क्योंकि अगर resistance zone पे हमें एक negative momentum दिखाई दे रहा है तो हम selling position ले सकते हैं या फिर हमने यहाँ पे buying position लिए है तो resistance zone के नजदीक जाते ही हम सार अपना profit book कर सकते हैं या फिर same case अगर हमने यहाँ पे selling ली हुई है market नीचे आ रहा है हमें पता है यह support zone है हम अपना profit book कर सकते हैं या फिर हमें यहाँ पे volume ज़्यादा दिखाई दे रहा है buyers ज़्यादा हावी हो रहे हैं तो हम यहाँ से buying position भी बना सकते हैं समझे ना पहली हमें क्या चीज पता लग रही है अब दूसरी चीज की बात करें दूसरी चीज जो हमें पता लग रही है वो है अगर इसका breakout मिला price उपर sustain किया तो हमें मिलेगी buying opportunity अगर इसका breakdown किया price नीचे sustain किया तो हमें मिलेगी selling opportunity यहां तक कोई confusion नहीं है हमारे pattern से आपको कौन सी दो चीजे समझ में आ रही है वो आपको अच्छे तरीके से पता लग गया सोरी आगे बढ़ते अब हम यहां पर price action की मदद से भी support और resistance देख लेते हैं पहला जो हम discussion करेंगे अगर market में आपको gap up opening देखने को मिलती है या फिर flat opening देखे market आपको positive momentum दिखाता है इन दोनों ही situation पे जो हमें resistance नजरा रहा है वो 39,500 नजरा रहा है और जो यह 39,500 है क्या इसका discussion करने की जरूरत है बिलकुल भी नहीं है क्योंकि सुरुवात ही हमने 39,500 से की है और यह समझाना बहुत जरूरी था इसलिए मैंने सुरुवाती इस लेवल से की और मैंने इसे भी हटा दिया इसे भी हटा दिया इसे भी हटा दिया आपको सिर्फ यह समझाया क्योंकि यह काफी important level है अब हम इस से आगे समझते हैं अगर आपको मिल गया इसका break-up फिर हमें 40,000 जो है यह एक important resistance नज़रा रहा है हाला कि market ने जो high बनाया है वो एक अलग चीज है उसका भी हम आगे future में discussion कर लेंगे जो हमारा next resistance जोन रहेगा वो रहेगा 40,000 अब यह क्यों कह रहा हूँ मैं? क्योंकि इसके पीछे के भी कहानिया आप अक्टूबर में जाएए अक्टूबर में भी यह एक important resistance रहा है और market ने अगर आप इस वाली candle पे focus करेंगे gap-up opening के साथ इस resistance का break-out दिया था उससे भी पीछे आएए आप नौंबर के शुरुआत में आजाएए नौंबर की सुरुआत में अगर आप देखेंगे तब भी एक important resistance के रूप में हमें दिखाए दिया था तो possibility है अगर 39,500 का आपको break-out मिला तो 40,000 आपके लिए एक नए resistance के रूप में सामने आ सकता है अगर इसका भी break-out मिला वो हम आगे discuss कर लेंगे दूसरा discussion कर लेते हैं अगर market में आपको gap-down opening देखने को मिली या फिर flat opening देखे market ने दिखाया आपको negative momentum इन दोनों ही situation में जो में support नजरा रहा है ये हमने आपके लिए find out किया है 38,000 पे 38,000 पे ये हमें एक support दिखाए दे रहे अब इसे find out करने का भी एक reason था आप फरवरी में ही देख लो फरवरी में आपको यहाँ पे market support दिखा चुका सिर्फ इतना ही नहीं अगर आप जन्वरी में भी जाएंगे जर्वन जन्वरी में शुरुवाती week में आपको ये resistance दिखाई दे रहे ब्रेक आउट मिलने के बाद ag support दिखाई दे रहे फिर breakdown मिलने के बाद ag resistance दिखाई दे रहे ये लेवल जन्वरी में भी important रहा था उससे पीछे जाए नवंबर में देखिए नवंबर में भी ag support पहले काम कर चुका इवन ag resistance भी ये काम कर चुका उससे भी पीछे जाएए अब अक्टूबर में जाएए अक्टूबर में भी ये लेवल AJ resistance काफी important रहा था उससे भी पीछे जाएए अब September में जाएए September में भी AJ resistance आपको ये काम करता हुआ दिखाए दिया था तो ये लेवल हमारे लिए बहुत जादा important है इसलिए आपको इस पर बारेकी से नजर रखनी है क्योंकि या तो market इसका gap down के साथ breakdown देगा या फिर अगर flat open देखे भी breakdown देने की कोज़िस कर रहा है तो एक बड़ी candle के साथ इसे देना पड़ेगा अच्छे खासी volume के साथ आप example देख सकते हैं जब जब भी आपको यहाँ पे देखो यहाँ पे देखो यहाँ पे देख लो यहाँ पे देख लो यहाँ पे देख लो रिजल्ट आपके सामने है चलो अगर इसका भी breakdown दे देता है उसके बाद support कौन सा हो सकता है उसके बाद जो हमें support नजर आ रहा है वो 37,000 पे हमें support दिखाई दे रहा है हाला कि यहाँ पे एक point और समझने का है अगर आप फरवरी में देखेंगे तो 37,000 से पहले ही market support बना चुका जो एक momentum retest किया था इस तरह के से market ने momentum दिया काफी लोग यह भी कहेंगे कि यह भी as a support काम कर सकता है तो इस पर भी आप नजर रख सकते हैं लेकिन मैं आपको कहूँगा कि आपको 37,000 as a support लेके चलना है क्योंकि इसके पीछे की कहानी देख लो आप कितनी बार यह important रहा है आप January में जाएए जनवरी में यहाँ पर देखो सुरुआत में ही इसने resistance में काम किया breakout देने के बाद support में काम किया फिर से market retest किया फिर से support में काम किया फिर support में काम किया उससे पीछे जाए आप December में जाए December के सुरुवाती week में as a resistance काम किया breakout देने के बाद as a support काम किया उससे भी पीछे जाए November में जाए November में भी आपको as a support काम किया breakdown दिया gap down opening के साथ तब as a resistance काम किया उससे भी पीछे जाए October में जाए October में market में जो गिरावट आये थी इसी जोन में support लेके market ने positive momentum दिखाये था उससे भी पीछे जाए आप September में जाए September के सुरवाती दिन में आप देखेंगे तो ये एक मजबूत resistance के रूप में हमें सामने दिखाई दिया था लेकिन जब market ने इसका gap up open के साथ इस वाली candle के साथ इसका breakout दिया था तब ये edges support हमारे सामने नजर आया इसलिए मैंने आपके लिए ये level find out किया है उससे पहले वाले का मैं discussion नहीं किया जो फरवरी में ये low बनाया है इसका मैंने discussion नहीं किया क्योंकि उससे भी जादा important मुझे ये नजर आ रहा है पर लेकिन उस पे भी आपको नजर रखे चलने है क्योंकि पहले भी अगर आप यहाँ पर देखेंगे आपको lower में एक बड़ी shadow नजर आएगी किलिए रहा तक कोई confusion नहीं है एक step हम और आगे चलते है अब pivot point की मदद से भी देख लेते हैं कि कौन-कौन से support or resistance हमें दिखाए दे रहे यहाँ पर आप देखेंगे one day का हमने time frame लगा रखा है अगर bank nifty में आपको एक positive momentum देखने को मिला ऐसी इस्तिती में जो हमें पहला resistance नजर आ रहा है यहाँ रहा है 39,530 एक बात और मैं फिर से बता रहा हूँ कि यह weekly analysis है one day के time frame पे काफी लोग इसे mismatch मत कर जाना कि आप daily analysis पे अलग level है इस पे अलग level है यह one day के हिसाब से level है कि पूरे week आपको market किस तरीके से momentum करते हुए नजर आ सकता है कहाँ पे support, कहाँ पे resistance होने की possibilities है, 100% तो कुछ भी नहीं होता है यह सिर्फ possibilities होती है कि ऐसा हो सकता है तो इसलिए आपको यह धिहान रखके चलना है कि मुझे comment मत करना कि sir आपने यहाँ पे कुछ और level बताए है daily पे कुछ और बता रहे हो daily अलग होता है क्योंकि वो 15 minute के time frame पे होता है समझ रहे हो न चलो अगर पहला resistance हमारा यह रहेगा आपको मिल गए इसका breakout जो हमें दूसरा resistance दिखाई दे रहा है वो 40,056 पे दिखाई दे रहा है अगर आपको इसका भी breakout मिलता है जो हमें तीसरा resistance दिखाई दे रहा है क्योंकि profit भी आपका यह होने वाला है, loss की जिमेदार भी आपको अपने आप लेनी है जो यहाँ पर हमें तीसरा resistance दिखाई दे रहा है, यह 40,782 पर दिखाई दे रहा है वहीं पर बात करें, अगर bank nifty में आपको negative momentum देखने को मिला ऐसी इस्तिती में जो हमें पहला support नज़र आ रहा है यह 37,907 पर नज़र आ रहा है, अगर market ने इसका breakdown दे जो हमें दूसरा support दिखाई दे रहा है यह 37,440 पर दिखाई दे रहा है, अगर इसका भी breakdown दे जो हमें तीसरा support दिखाई दे रहा है ये 36,171 पे आपको ये तीसरा support दिखाई दे रहे हैं किलियर है दोस्तो अपना feedback जरूर देना अगर आपका positive feedback आता है तभी मैं इस series को शुरू करूँगा और अगर पसंद आई आपको ये series जो हम weekly analysis कर रहे हैं तो like जरूर कीजिएगा फिर मिलेंगे किसी next video में किसी अच्छी content के साथ Thank you